नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको सिर्फ सवा दो मीटर के कपड़े में से लॉन्ग Umbrella cut kurti की कटिंग और स्टिचिंग बहुत ही आसान तरीके से बताने वाली हूँ। इस तरीके से आप कटिंग करेंगे तो कम कपड़े में से भी umbrella cut kurti बना सकेंगे। अब देखिए, कपड़े का जो पन्ना है उसको मैंने पूरा इस तरीके से फोल्ड कर लिया है। अब कपड़े में अगर टेढ़ है तो पहले उसकी कटिंग कर लें और कपड़े को बिल्कुल सीधा करें। अब यहाँ से टेढ़ निकाल दी है मैंने। अब देखिए, पहले हमें टॉप पार्ट की कटिंग करनी है। अब इस तरीके से हम लेंथ निकाल लेंगे, मगर हमें यहाँ ध्यान रखना है कि चेस्ट मेज़रमेंट के हिसाब से यहाँ से कपड़ा निकल रहा है कि नहीं। यहाँ मेरी मेज़रमेंट में 38 इंच की चेस्ट है, तो उसके हिसाब से यहाँ कम कपड़ा निकल रहा है, इसलिए यहाँ पर मैं टॉप पार्ट को आड़ा कट करूँगी। अब देखिए, चेस्ट मेज़रमेंट के हिसाब से यहाँ पर मैंने 21 इंच लंबा यहाँ पर इस तरीके से कट लगाया है। इस कपड़े को हम अलग कर देंगे। अब देखिए, इस कपड़े को इस तरीके से घुमा देना है। अब हम इसको फोल्ड कर लेंगे। अब फोल्ड करने के बाद ध्यान रखिएगा, जो बंद वाली साइड है वो अपनी तरफ रखनी है। अब देखिए, ये फोर फोल्ड है। इस तरीके से हम यहाँ से टॉप पार्ट का बैक साइड और फ्रंट साइड निकालेंगे। अब देखिए, जो आपको टॉप पार्ट की लंबाई रखनी है उसमें एक इंच जोड़ दें। यहाँ मैंने 16 इंच पे मार्क किया है। अब देखिए, ऊपर की तरफ से जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको हम कट कर लेंगे। अब ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा ऊपर की तरफ से निकला है ये हमें स्लीव्स में काम आएगा। अब पहले हम टॉप पार्ट की कटिंग करेंगे। ये COLLAR kurti है तो यहाँ शोल्डर लाइन मैंने साढ़े सात इंच रखी है। आधा इंच ड्रॉप करने के बाद यहाँ आर्म होल लेंथ हमें फिर से साढ़े सात इंच पे मार्क करनी है। चेस्ट साइज़ है 38 इंच, उसका चौथा भाग करके हम यहाँ मार्क करेंगे और सिलाई का डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लेंगे। यहाँ जो वेस्ट लाइन है वो है मेरी 30 इंचेस, उसका भी चौथा भाग करके हम डेढ़ इंच सिलाई का एक्स्ट्रा लेंगे। दोनों मार्क्स को इस तरीके से मिला लें। अब जो वेस्ट लाइन है वहाँ पर एक इंच पे इस तरीके से मार्क करके और हल्की सी गोलाई बना दें। अब यहाँ जो आर्म होल लेंथ है वहाँ पर हम इस तरीके से आर्म होल का शेप दे देंगे और ये जो आधा इंच ड्रॉप किया था उसको गले की चौड़ाई तक इस तरीके से मिला लें। अब पूरी मार्किंग हो चुकी है। पहले हम इन दोनों पार्ट्स को कट कर लेंगे।
दोनों पार्ट्स की कटिंग करने के बाद इसमें से फ्रंट पैनल और बैक पैनल है दोनों को अलग-अलग कर दें। अब जो फ्रंट पैनल है वहाँ पर हम आर्म होल में फ्रंट की कटिंग करेंगे। यहाँ पर करीब आधा इंच अंदर की तरफ इस तरीके से गोलाई बना दें और इसकी फिर से कटिंग कर लें। ये सिर्फ हमें फ्रंट पैनल में ही कट करना है। अब यहाँ कॉलर नेक बनाना है तो कॉलर नेक के लिए यहाँ पर हम सवा तीन इंच चौड़ाई रखेंगे और सवा तीन इंच लंबाई रखेंगे। इन दोनों मार्क्स को मिलाते हुए इस तरीके से राउंड नेक का शेप दे दें और इसकी कटिंग कर लें। और बाकी जो हम फ्रंट पैनल में पैटर्न बनाएंगे वो हम कैनवास के ऊपर कटिंग करेंगे। अब पैटर्न के लिए मैंने ये लंबाई के हिसाब से फोल्डेड कैनवास लिया है। इस तरीके से आप इसको सेट कर लें। अब ऊपर की तरफ जो गोलाई है इसको फिर से इस तरीके से मार्क कर लें। अब यहाँ इसको पहले हम कट कर लेंगे। अब यहाँ पर हमें वी शेप देना है तो वी शेप के लिए देखिए अंदर की तरफ यहाँ एक इंच पे मार्क कर लें और टोटल जो नेक की लंबाई है वहाँ सात इंच पे मार्क करें। अब यहाँ हम वी शेप में इस तरीके से मार्किंग कर लेंगे। अब सेम शेप में हमें एक इंच चौड़ी इस तरीके से स्ट्रिप कट करनी है। अब इसको पहले हम काट लेंगे। अब इस कटिंग को हमें प्लेन फैब्रिक के ऊपर पेस्ट कर लेना है। यहाँ मैंने इसको मैचिंग के हिसाब से प्लेन कपड़ा लिया है और उसके ऊपर हमें इसको पेस्ट करना है। अब जो बैक पैनल है उसमें हम नेक की कटिंग करेंगे। तो देखिए जो गले की चौड़ाई है वो सेम रखनी है, सवा तीन इंच और आधे इंच तक इस तरीके से हल्की सी गोलाई दे के कटिंग करनी है। ये टॉप पार्ट की कटिंग हो चुकी है। अब बाकी जो बचा हुआ कपड़ा है उसको इस तरीके से फोल्ड कर लें। जो खुली हुई साइड है वहाँ से हमें इस तरीके से ट्रायंगल में फोल्ड कर लेना है। अब इस ट्रायंगल फोल्ड में जो बंद वाली साइड है वो अपनी तरफ रख लें।
अच्छे से इसको सेट करने के बाद यहाँ से हम वेस्ट लाइन के लिए कटिंग करेंगे। तो जो टॉप पार्ट है उसको अच्छे से सेट कर लें इस कपड़े के ऊपर और जितनी भी वेस्ट लाइन है उतनी आपको सेम मार्किंग करनी है। अब सेम मार्किंग करने के बाद यहाँ से एक बार आपको मेज़रमेंट लेनी है। देखिए ऊपर कोने से लेके नीचे मार्किंग तक यहाँ से जो साइज़ है वो सेम ही रहना चाहिए। अब ये मेज़रमेंट मैंने ले ली है, ये बिल्कुल परफेक्ट है। अब पहले हम इसकी कटिंग कर लेंगे। ये अम्ब्रेला कट स्कर्ट की बिल्कुल इजी कटिंग है। अब इसको एक बार फिर से फोल्ड कर लें। अब अम्ब्रेला स्कर्ट के लिए जितनी आपको लंबाई रखनी है उसमें एक इंच एक्स्ट्रा ले लें। यहाँ मुझे थर्टी इंच लंबाई लेनी है तो थर्टी वन पे मैंने मार्क किया है। अब देखिए सेंटर में से भी हम थर्टी वन पे मार्क करेंगे और दूसरी साइड भी हमें सेम थर्टी वन इंच पे मार्क कर लेना है। अब इन मार्क्स को इस तरीके से मिला लें। अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। कटिंग करने के बाद अम्ब्रेला स्कर्ट में एक साइड से जो जॉइंट आता है, देखिए यहाँ पे जो जॉइंट है वो हम बाकी कपड़े में से निकाल लेंगे। अब देखिए स्लीव्स के लिए जो भी कपड़ा है उसको एकदम स्लीव्स की लंबाई के हिसाब से यहाँ कट कर लें। ये फोर फोल्ड है, इसकी लंबाई मैंने ली है तेरह इंच और चौड़ाई आपकी जितनी भी निकल रही है उतनी आप इस कपड़े में से निकाल लें, बाकी के हम बाद में जॉइंट्स कर लेंगे। अब देखिए यहाँ से साढ़े तीन इंच ड्रॉप करने के बाद यहाँ मैं Sleeve का इस तरीके से शेप दे दूँगी। अब यहाँ पर जो भी स्लीव्स का ओपन साइड है उसकी साइज़ है उसके हिसाब से यहाँ कट कर लें। स्लीव्स का डिटेल वीडियो मेरा आ चुका है, उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अब देखिए इस तरीके से यहाँ पर हमें एल शेप में दोनों साइड से इस Sleeve को फोल्ड कर लेना है। देखिए इस तरीके से हम इसे फोल्ड कर लेंगे और यहाँ पूरे में सिलाई करेंगे। अब देखिए स्लीव्स के जो दोनों साइड्स हैं इस तरीके से मैंने स्टिच कर लिया है। अब स्लीव्स में जो बीच में हम पैटर्न बनाएंगे उसके लिए मैंने ये करीब दो इंच चौड़ी स्ट्रिप ली है, उसको इस तरीके से फोल्ड करके यहाँ से हम स्टिच कर लेंगे। स्टिच करने के बाद इसको आप किसी भी स्टिक की हेल्प से सीधा कर लें।
इस तरीके से सीधा करने के बाद एक बार इसे अच्छे से आयरन करें। अब इस स्ट्रिप को हम अलग-अलग पीसेस में कट करेंगे। देखिए ये बीच में मैं एक इंच चौड़ी लगाऊंगी, तो एक इंच में हमें दोनों साइड सिलाई का एक्स्ट्रा लेके ये करीब पौने दो इंच तक आप इस तरीके से कट कर लें। पौने दो इंच की हम स्ट्रिप्स इस तरीके से पीसेस में कट कर लेंगे। अब स्लीव्स की इस तरीके से एल शेप में स्टिच के बाद इन स्ट्रिप्स को हमें इस तरीके से यहाँ सेट करके और सिलाई करके यहाँ इनको फिक्स करना है। बीच में थोड़ा गैप देते जाएं और इन स्ट्रिप्स को आप यहाँ पर इस तरीके से फिक्स कर लें। यहाँ फिर से हम इसे एल शेप में ही स्टिच करेंगे। स्ट्रिप्स लगने के बाद अगर आपकी स्लीव्स की चौड़ाई कम पड़ रही है तो इस तरीके से साइड से फिर से जॉइंट कर लें, क्योंकि हमने ये कम कपड़े में बनाया है तो इस तरीके से जॉइंट करना पड़ेगा। अब देखिए यहाँ स्लीव्स में भी फ्रंट की कटिंग कर लें। अब स्लीव्स हमारी पूरी रेडी हो चुकी है। देखिए इस कैनवास कटिंग को मैंने कपड़े पर पेस्ट कर लिया है। इसको फोल्ड करके इस तरीके से एक सेंटर में मार्क कर लें। अब इस टॉप पार्ट के फ्रंट पैनल को उल्टा रखें, यहाँ पर एक सेंटर में मार्क करें और इस कटिंग को इसके ऊपर बिल्कुल सेंटर में अच्छे से सेट करके यहाँ जो वी शेप है वहाँ पर हम स्टिच करेंगे। यहाँ स्टिच करने के बाद अब हम अंदर की तरफ से इस कपड़े को कट कर लेंगे और वी शेप के बिल्कुल एंड तक हमें जहाँ तक हमने स्टिच की है वहाँ पर कट लगा दें। यहाँ दोनों साइड कपड़े पर भी हम कट लगा देंगे। अब इसको हमें सीधी तरफ घुमा देना है। इसको हम आगे की तरफ घुमा कर और एक बार इसे अच्छे से पहले आयरन करेंगे। आयरन करने के बाद अब इस स्ट्रिप को हमें साइड से फोल्ड करना है। जो हमने करीब आधा इंच एक्स्ट्रा कपड़ा लिया है उसको अंदर की तरफ इस तरीके से फोल्ड करके और यहाँ पर सिलाई करें। फ्रंट पैनल रेडी होने के बाद देखिए यहाँ से अगर एक्स्ट्रा कपड़ा है तो उसे कट कर लें। इस तरीके से फिर से हम गोलाई बना देंगे।
अब हम बैक पैनल को इसके साथ यहाँ शोल्डर लाइन के साथ जोड़ देंगे। देखिए दोनों टॉप पार्ट आमने सामने रखकर यहाँ शोल्डर लाइन को जॉइंट कर लें। शोल्डर लाइन जॉइंट करने के बाद अब इस टॉप पार्ट को हम इस तरीके से फोल्ड करेंगे। इस तरीके से फोल्ड करने के बाद यहाँ हम कॉलर के लिए मेज़रमेंट लेंगे। देखिए यहाँ से कॉलर स्टार्ट होगा तो इस तरीके से टेप को घुमाते हुए यहाँ कॉलर हमारा आठ इंच का आ रहा है। उसके लिए ये फोल्डेड कैनवास लिया है। अब देखिए जो गले की चौड़ाई है वहाँ तक बिल्कुल स्ट्रेट में मार्क करें। यहाँ सवा तीन इंच पे इस तरीके से मार्क करके उसके बाद हमें आगे की तरफ इस तरीके से गोलाई बनानी है। पूरी गोलाई बनाने के बाद एक बार कॉलर की जो मेज़रमेंट है वहाँ तक इस मार्क को मेज़र कर लें। यहाँ आठ इंच जहाँ तक आ रहा है वहाँ पे एक मार्क कर लें। यहाँ तक हमारा कॉलर बनेगा। अब यहाँ मुझे करीब एक इंच चौड़ा कॉलर बनाना है तो इस तरीके से एक इंच अंदर की तरफ मार्क कर लें। अब कॉलर के लिए मार्किंग हो चुकी है, पहले हम इसकी कटिंग कर लेंगे। कॉलर की कटिंग हो जाने के बाद इसको हम कपड़े के ऊपर पेस्ट कर लेंगे। देखिए जिसमें से भी कॉलर बनाना है आपको उस कपड़े पर पेस्ट कर लें। आधा इंच मैंने फोल्डिंग का रखा है। अब यहाँ हम फैब्रिक ग्लू यूज़ करेंगे और जो ये हमने फोल्डिंग के लिए कपड़ा रखा है इसको अंदर की तरफ इस तरीके से फोल्ड कर लें। इस तरीके से आप पहले से ही कॉलर को फोल्ड कर लेंगे तो आपको कॉलर लगाने में आसानी रहेगी। इस तरीके से कॉलर को रेडी करने के बाद एक सेम साइज़ का और कपड़ा लें और इसके ऊपर इसको सेट करके यहाँ अंदर की तरफ से कॉलर को सिलाई करें। सिलाई करने के बाद जो अंदर की तरफ कपड़ा था उसे मैंने कट कर लिया है। पूरी गोलाई में हमें छोटे कट लगाने हैं। छोटे कट लगाने के बाद कॉलर को सीधा कर लें।
कॉलर को सीधा करने के बाद अब इसको हम इस टॉप पार्ट में यहाँ नेक लाइन पर फिक्स करेंगे। तो टॉप पार्ट को उल्टा रखें और इस पूरे नेक पर इस कॉलर को बिल्कुल लूजिंग के साथ यहाँ फिक्स करें। यहाँ पूरे नेक पर हम इस कॉलर को गोलाई में घुमाते जाएंगे और यहाँ तक इसे स्टिच करेंगे। कॉलर देखिए इस तरीके से फिक्स हो चुका है। यहाँ से भी इसको मैंने बंद कर लिया है। अब टॉप पार्ट को सीधा रख के कॉलर को बाहर की तरफ इस तरीके से घुमाएं। बाहर की तरफ घुमाते हुए पूरे राउंड शेप में हम किनारी पर इसको सिलाई करके और अच्छे से फिक्स कर लेंगे। कॉलर रेडी होने के बाद अब हम स्लीव्स लगाएंगे। स्लीव्स का जो सेंटर वाला पैटर्न है उसको बिल्कुल शोल्डर लाइन पर इस तरीके से रखें। इस आर्म होल पर स्लीव्स को इस तरीके से गोलाई में दोनों तरफ लगा दें। स्लीव्स लगाने के बाद अब देखिए यहाँ से शोल्डर लाइन से जो कपड़ा दिख रहा है उसको हमें अंदर की तरफ घुमाते हुए और यहाँ एक और सिलाई करनी है और इसको इस तरीके से घुमाते हुए अंदर दबा देना है। स्लीव्स लगने के बाद अब इस टॉप पार्ट के साथ हम अम्ब्रेला कट स्कर्ट को जोड़ेंगे। यहाँ अम्ब्रेला कट स्कर्ट और टॉप पार्ट के कपड़े को आमने सामने रखना है। अब ये अम्ब्रेला कट स्कर्ट है इसलिए इसको लूजिंग के साथ यहाँ पर सिलाई करें। फ्रंट पैनल और बैक पैनल दोनों सेम इसी तरीके से हमें यहाँ पर रेडी करने हैं। टॉप पार्ट को स्कर्ट के साथ जोड़ने के बाद यहाँ साइड से हमें अपनी मेज़रमेंट के हिसाब से बंद कर लेना है। अब नीचे की तरफ अम्ब्रेला स्कर्ट में ये मैंने स्ट्रेट स्ट्रिप ली है और इसको यहाँ पूरे में हम इस स्कर्ट के साथ यहाँ पर स्टिच करेंगे और इस स्ट्रिप को यहाँ फिक्स करेंगे। अब देखिए कुर्ती को सीधा कर लें और इस स्ट्रिप को बाहर की तरफ इस तरीके से घुमाते हुए यहाँ किनारी पर हम एक और सिलाई करके और इस स्ट्रिप को रेडी करेंगे। कम कपड़े में से ये long umbrella cut kurti ready हो चुकी है। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा ये आइडिया पसंद आए तो लाइक और कमेंट ज़रूर करें और ऐसे ही नए नए कुर्ती डिज़ाइंस के लिए मेरा चैनल ज़रूर विजिट करें। Thank you watching for this video.